समताप मंडल में ओजोन परत का कार ये क्या है समताप मंडल में जो ओजोन परत पाई जाती है उसका काम भूमंडली ताप मान को इस्तिर रखना इसका काम है या भूकम्पों की आबृत्ति को घटाना है या मानशोनों की विफलता से बचना है या भूतल पर पराबैगनी वि पाई जाती है, ओजोन लेयर आपको कहां पर मिलती है, सबसे पहले कौँ सा मंडल होता है, इसके बाद क्या होता है, समताप मंडल होता है, और इसी समताप मंडल में ही क्या पाया जाता है, इसी समताप मंडल में ही खास करके निचले छित्रों में क्या पाया जाता है, एक लेय लेयर पाई जाती है और उस लेयर का नाम क्या होता है ओजोन परत होती है ना इसी को कहते हैं ओजोन परत और यहां से सन से जो भी UV रेज आती है उसको यह क्या करता है यह रोकने की कोशिस करता है या तो एब्जॉर्ब करता है या तो रिफलेक्ट करता है और यहां से सवाल आपसे ये भी पूछा जाता है कि किस प्रकार की किरणों से हमारी protection होती है, तो ultraviolet rate से हमारी protection करती है, और अगर ये सीधी हमारी skin पर पड़ता है, तो skin cancer जैसी बिमारियां भी होती है, ये भी सवाल पूछा जाता है, कि UV rate से किस प्रकार की समस्याएं होती है, तो skin cancer जैसी समस्याएं होती है, इसमें अगर देखेंगे समताफ मंडल के निचले छित्रों में, और समताफ मंडल का जो निचला छित्र होता है, वो आपको कहां पर मिलता है, तो सरवाधिक सांद्रता इसकी जो पाई जाती है, 22, 20 किलो मेटर तक पाई जाती है, और वैसे अगर इसके विस्तार की बात करेंगे, मोटे तोर पर तो 15 किलो मेटर, 15 किलो मेटर कहां पर होता है, तो छोप मंडल की बाहरी सीमा है, 15 किलो मेटर से ले करके, यह कहां पर पाया जाता है, तो 35 किलोमेटर तक इसका विस्तार देखने को मिल जाता है लेकिन अगर सरवाधिक सांद्रता की बात करेंगे संकेंद्रन की बात करेंगे तो वो होता है 20 से लेकर के 22 किलोमेटर तक इसका विस्तार जादा पाया जाता है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा समता पंडल में ओजोन परत का कार्य है भूतल पर पराबैगनी विक्रणपात को थामना इसका उद्देश होता है